है welcome to all दोस्तों, मैं मुकेश और आप सभी का जीके जीएस धुआंधार क्लास में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। और आज बात करने वाले हैं गुप्त साम्राज्य के बारे में। जी हाँ दोस्तों, गुप्त साम्राज्य के बारे में आप सभी बचपन से लेकर अभी तक बहुत बार गुप्त साम्राज्य के बारे में पढ़े होंगे, लेकिन याद नहीं होगा क्योंकि आप सभी रटे यार। लेकिन यहाँ पर हमारे साथ आप सभी इसको कहानी की तरह समझने वाले हैं कि कैसे क्या इसमें है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं दोस्तों कि 5 से 10 मिनट के अगर वीडियो में बने रहते हैं तो चैलेंज के साथ कहता हूं कि कुछ ना कुछ सीख के जरूर जाएगा, इतना मैं गारंटी के साथ कहता हूं। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। गुप्त साम्राज्य यानी कि गुप्त वंश। देख सकते हैं कि सारे चीज यहाँ पर बोर्ड पर एक्सप्लेन किया गया है। ये कहानी नहीं है, कहानी नहीं है भाई, कहानी नहीं, एक एक पॉइंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर है और इसी के सहायता से सारे चीज मैं समझा दूंगा। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, बहुत मजा। अब बात करते हैं दोस्तों गुप्त साम्राज्य के बारे में। तो गुप्त साम्राज्य का जो उदय हुआ था वो तीसरी शताब्दी में हुआ था। कितने में दोस्तों? तीसरी शताब्दी में गुप्त साम्राज्य का उदय हुआ था। गुप्त साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य के जो पहले संस्थापक थे दोस्तों, गुप्त साम्राज्य जो था वो बिहार को न लेकर के उत्तर प्रदेश में बसे। यहाँ पर देख सकते हैं नक्शा में, ये दोस्तों हमारा जो नक्शा है, जो मैप है, इसमें समझाने में प्रयास करता हूँ कि ये जो उत्तर प्रदेश है दोस्तों, यहाँ पर तो हमारा बिहार हो गया और यहाँ पर हो गया उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो इसने बिहार को न लेकर के जो गुप्त साम्राज्य के जो, जो गुप्त वंश है उसके जो संस्थापक है श्रीगुप्त, इसने, इसने दोस्तों बिहार को न लेकर के इसने उत्तर प्रदेश में बसा और यहाँ पर कौशाम्बी के स्थान पर बसे थे दोस्तों। कहाँ पर? कौशाम्बी बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। यहाँ तो ये हो गया बात। अब दोस्तों आता है कि गुप्त साम्राज्य के प्रथम संस्थापक थे श्रीगुप्त। गुप्त साम्राज्य के प्रथम संस्थापक थे गुप्त, गुप्त वंश, सॉरी श्रीगुप्त, और दूसरा था घटोत्कच, घटोत्कच, ये था दोस्तों। लेकिन ये दोनों थे भैया, ठीक है, ये संस्थापक थे, ठीक है, लेकिन ये दोनों योग्य शासक नहीं थे। ये थे लेकिन छोटे मोटे थे, लड़ाई वड़ाई कुछ भी नहीं हो रहा था, लेकिन ये छोटे थे, ये दोनों छोटे थे, एक दूसरे से मिल करके चलते थे। तो भैया ऐसे तो काम चलेगा नहीं, एक, एक जंगल में दो से रह नहीं सकते। तो एक निकल कर के आया, एक बहुत ही महान और बहुत ही बलशाली एक, एक राजा निकल कर आया। वो राजा था दोस्तों महान सम्राट chandragupt Pratham. वो जो महाराष्ट्र निकल कर आया, सम्राट निकल कर आया, वो था chandragupt Pratham. अब chandragupt Pratham कहा कि हट जाओ, हट जाओ भैया, अब तुम लोगों से नहीं चलेगा, अब हम चलाएंगे इसको, हम चलाएंगे, क्योंकि भैया ये बहुत ही महान था, बहुत ही सम्राट था। और इसके वास्तविक, अगर गुप्त साम्राज्य के अगर वास्तविक संस्थापक की अगर मैं बात करूं तो यही था, कौन था? chandragupt Pratham था दोस्तों। कौन था? तो chandragupt Pratham था, जो कि इसके क्या था, संस्थापक था। ये भी बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तो थे भैया, ये लल्लू पल्लू थे, ये लल्लू पल्लू थे, ये सबसे मेन महाराष्ट्र महान सम्राट था चंद्रगुप्त, chandragupt Pratham था। chandragupt Pratham जब आया, ठीक है भैया, आया राज्य सिंहासन चला रहा था, तो इसने लिच्छवी राजकुमारी Kumar Devi से शादी कर लिया। क्या किया दोस्तों, ब्याह कर लिया। और ब्याह करने के बाद इसने उसी खुशी में, अब ये पहले के आज के लोग जो अगर खुशी, अगर शादी करते तो खुशी में कुछ नहीं करते, थोड़ा मोड़ा पार्टी वार्टी चलता था, लेकिन उस समय इसने खुशी में एक सिक्के का निर्माण करवाया। उस पर राजा रानी थे, राजा रानी का सिक्का इसने निर्माण करवा दिया। कौन? chandragupt Pratham ने। जब उसकी शादी हुआ था उसी की खुशी में उसने एक सिक्का चलवाया था दोस्तों। वो सिक्का कौन सा है, थोड़ा कहानी पर ध्यान दीजिए ना। तो कहानी हम लोग जो माइंड है ना बाबू, देखो भाई, जो हमारा माइंड है वो सोचता है कि कहानी हम समझे, हम लोगों को ये रटा हुआ चीज़ नहीं चाहिए। हमारा माइंड ये रटा हुआ चीज़ नहीं मांगता, हमारा माइंड मांगता है कि हम कितना इसको अमेजिंग करें, कितना सोच सके, कितना हम लोग अजीब तरीके से आ, कुछ आ, इजी तरीके से ये याद करना चाहता है। इसलिए देखते हैं हम लोग को पिक्चर कितना बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाता है, लेकिन पढ़ाई ना जी ना। इसलिए मैंने दोस्तों सोचा कि क्यों नहीं इसको कहानी की तरह समझा दिया जाए ताकि आप सबको दिमाग में बैठ जाए। मैंने शुरू शुरू किया बताया कि गुप्त वंश के संस्थापक पहला जो था वो श्रीगुप्त थे और दूसरा घटो घटोत्कच था, घटोत्कच था। और उसने तो भैया दोनों चला रहे थे, ठीक है, लेकिन बढ़िया तरीके से चला नहीं रहे थे, दोनों सम्मिलित होकर चला रहे थे। उसके बाद आ गया chandragupt Pratham आ गया। अब chandragupt Pratham जब आया तो शादी कर लिया किससे, लिचवी। लीची खा रहा था तो लिचवी, लिचवी, लिचवी के राजकुमारी Kumar Devi से शादी कर लिया। और जब राजकुमार देवी से शादी किया तो भैया खुशी तो होगी, ऑब्वियस बात है खुशी होगी। जब इसको खुशी इतने हो गई कि ये इसने एक सिक्का चलवाया जिस पर राजा रानी थे, उसने एक सिक्का चलवा दिया, ठीक है। अब दोस्तों जो chandragupt Pratham था, chandragupt Pratham जो था दोस्तों उसने चला रहा था, और chandragupt Pratham के उत्तराधिकारी जो था वो समुद्रगुप्त निकल कर आया। ये तो था चंद्रगुप्त, लेकिन निकल कर आ गया एक समुद्रगुप्त। chandragupt Pratham के जो उत्तराधिकारी था दोस्तों समुद्रगुप्त था। कौन था देखिएगा यहाँ पर सारे बात बस एक एक पॉइंट में, लेकिन बात बहुत टोटल धमाला करने वाला, समझ रहे बात को, छोटा तीर है लेकिन धमाका बहुत करने वाला है। उसके जो chandragupt Pratham था उसके जो अगला जो उत्तराधिकारी था दोस्तों वो समुद्रगुप्त था। कौन था? समुद्रगुप्त था। और ये 335 ईस्वी में इसने क्या किया, राजगद्दी पर बैठा, सिंहासन पर बैठा। ये भी भैया बहुत ही महान था। समुद्रगुप्त भी बहुत महान था यार। क्यों महान था अभी इसको पता चलेगा कि क्यों महान था। ये तो बहुत समुद्रगुप्त, इसका ऐसी नाम समुद्र नहीं रखा गया। समुद्र देखते हो कितना बड़ा होता है, इसका नाम भी उतना ही बड़ा है और इसका काम भी उतना ही बड़ा था भाई, बहुत काम किया था। मैं समझाने की प्रयास करूंगा कि जो समुद्रगुप्त इतने में राजगद्दी बैठा, कुमार देव का पुत्र था, ये Kumar Devi का पुत्र था। ये जो दोस्तों चंद्रगुप्त जो इसके पिता हो जाएंगे और ये जो Kumar Devi है इनकी माताजी पूजनीय माताजी हो जाएंगी।
और जो chandragupt Pratham था यानी कि पिताजी हो जाएंगे, तो ये किनका था पुत्र? chandragupt Pratham का था। पहले के तो भैया था कि जिसका, जिसका बाप राजा है उसका बेटा ही राजा बनेगा, पहले तो ये था, लेकिन आज ये नहीं है, जो उसके लायक है उसको बनना चाहिए। पहले की नीति अलग थी कि पहले का नीति ये था कि जिसके बाप राजा है उसका बेटा भी राजा ही बनेगा, वो भलो कि पागल हो चाहे बौरा हो, उसको कुछ भी नहीं आता हो लेकिन बनेगा। लेकिन आज नहीं, आज जो योग्य है चयन होता है ना जी, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति कुछ के भी चयन होता है, गांव में मुखिया तक वार्ड तक चयन होता है, तो वही होता है भाई। आजकल के नियम इतना मस्त है कि क्या बताया जाए, ठीक। तो पहले क्या था कि जिसका बेटा, जिसका बाप अगर राजा है तो उसका बेटा भी राजा बनेगा, लेकिन आज वो नहीं है, आज वो पर-, परंपरा नहीं है, सही है नहीं है। तो समुद्रगुप्त जो था वो Kumar Devi के पुत्र था और चंद्रगुप्त का भी पुत्र था, यानी बेटा था, इनका भी पुत्र था, उनका बेटा था, ठीक है। इसने 335 ईस्वी में राजगद्दी पर यानी कि सिंहासन पर बैठा, अपना कदम रखा, अपना कदम को बढ़ाया, ठीक है दोस्तों। जब कदम को बढ़ाया, जब कदम को बढ़ाया तो उसी समय जब इससे चल रहा था तो उसने सोचा भैया ये तो ऐसे चलेगा नहीं, कुछ कांड किया जाए तभी तो लोग हमको जानेंगे जी, ऐसे थोड़ा ना कोई जानता है, नहीं ना, थोड़ा कुछ कीजिए, कांड वांड कीजिए। रुक जा, भी कांड दिखाते। इसने कांड किया किया इसने उत्तर भारत के 9 शासकों को दोस्तों पराजित कर दिया, यानी कि हत्या कर दिया, कि पराजित कर दिया। इसने दोस्तों उत्तर भारत के जो लोग हैं, जो 9 शासक थे, उनको क्या किया, एक बार में मतलब पराजित कर दिया। इसने इतना बड़ा काम किया कि उत्तर भारत के 9 शासकों को परा-, क्या किया, पराजित कर दिया दोस्तों, पराजित कर दिया। तथा दक्षिणी भारत में 12 शासकों को पराजित कर दिया और अपना वहां पर राज चलाने लगा। इसने जो समुद्रगुप्त था 335 ईसा में बैठा, अपनी राजगद्दी पर बैठा और इसने क्या किया कि अपने नाम को प्रसिद्ध और बहुत ही बलशाली भी था, ऐसा बात नहीं, जिसका बाप ही बलशाली हो भैया उसका बेटा भी तो होगा ना जी, हाँ होगा कि नहीं होगा, होगा। तो इसने दोस्तों 9 शासकों को पराज-, पराजित कर दिया उत्तर भारत के। ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन एग्जाम में कि जो उत्तर भारत के कितने शासकों को समुद्रगुप्त ने पराजित किया था, तो 9 शासकों को पराजित किया था, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है कि समुद्र सॉरी चंद्रगुप्त के प्रथम, chandragupt Pratham के उत्तराधिकारी कौन था, तो समुद्रगुप्त था, ठीक है। तथा दक्षिणी भारत के बारह राज्यों, बारह राजाओं को हरा करके वहां पर अपना, अपना राज चलाने लगा और वहां पर जाकर के टैक्स यानी कि कैश, और क्या बोलते हैं उसको, कर, कर वसूली करने लगा, अपना राज चलाने लगा और बोला कि मैं ही यहाँ का राजा और कोई नहीं है, मैं हूं, हूं तो हूं। और ऐसा पुराणों में कहा जाता है दोस्तों कि समुद्रगुप्त के घोड़े 3 समुद्र के पानी पीते हैं, 3 समुद्र के पानी पीते हैं। इसका मुहावरे का मतलब क्या है, समझ रहे हो बात को? ये पुराणों में लिखा गया है, एक पुराणों से कहा जाता है कि समुद्रगुप्त के जो घोड़े थे वो 3 समुद्र के पानी पीते थे। इसका कहने का मतलब ये अर्थ होता है कि जो समुद्रगुप्त था इसके शासक इतने बहुत ही मजबूत थे दक्षिण भारत में कि वहां पर यह इसके आगे सारे लोग नतमस्तक यानी कि सारे लोग झुके रहते हैं, हाँ प्रणाम सर, प्रणाम सर, ऐसे होता था।
ऐसे होता था किसके द्वारा? समुद्रगुप्त के शासनकाल में जो दक्षिण भारत के लोग थे इनको बहुत ही नतमस्तक थे, बहुत ही मान सम्मान देते थे। किसको? तो समुद्रगुप्त को। इतना तो बात समझ में आ गया दोस्तों, ये वाला लाइन तो समझ में आ गया ना कि समुद्र जो चंद्रगुप्त सॉरी जो गुप्त साम्राज्य था इसके संस्थापक पहले जो थे वो श्रीगुप्त थे, लेकिन वो बहुत स्ट्रोंग नहीं थे, इसलिए दूसरा आया उभर करके महान सम्राट chandragupt Pratham आया। और जब chandragupt Pratham आया तो इसने एक शादी किया, एक ही शादी किया था ना, एक ही शादी किया था इसने, तो इसका ज़्यादा वो नहीं था, इसने इसने एक ही शादी किया था। लेकिन सिकंदर भैया चार पांच शादी किया था। सिकंदर के बाद आ जाओ, उसके बाद उसके बेटा ने, वो तो कहानी बाद में पढ़ाई थी हमने ना, तो Kumar Devi से शादी किया। इसके पुत्र जो था वो चंद्रगुप्त समुद्रगुप्त था, जो कि 335 में दोस्तों अपने राज्य सिंहासन को संभाले। जब दोस्तों समुद्रगुप्त ने 335 में अपना राज्य सिंहासन को संभाला तो उसके पिताजी तो बोले कि भैया अब तो हमारा राज्य पाट तो अब संभाल लिया ना। उसके बाद उत्तर भारत में समुद्रगुप्त जाकर के 9 शासकों को पराजित कर दिया। उसके बाद 12 शासक जो थे वो दक्षिण भारत के थे। इसी के कारण समुद्रगुप्त की तुलना नेपोलियन से किया जाता है। किससे? ये पूछा जा सकता है कि किस शासक को नेपोलियन से तुलना किया जाता है, तो ये बताना होगा आप सभी को कि नेपोलियन की जो शासक जो तुलना है वो समुद्रगुप्त से किया जाता है। किससे किया जाता है दोस्तों मेरे भाई? तो समुद्रगुप्त से के तुलना नेपोलियन से किया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट नोट कर लेना सारे चीज, समझ रहे बात को, नोट्स भी बनाते चलेंगे आप सभी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहेगा। अब यहाँ पर आते हैं, अब यहाँ पर आते हैं कि समुद्रगुप्त दरबारी कवि, जो समुद्रगुप्त था इसका तो भैया अपना दरबार होगा ही होगा, तो इसके दरबारी जो कवि थे दोस्तों, ये कवि जो थे हरि, हरि सेपड़ थे, हरि सेपड़ थे। कौन थे दोस्तों? हरि सेपड़ थे। अश्वमेघकर्ता का उपाधि धारण किया था। जो दोस्तों समुद्रगुप्त था, समुद्रगुप्त इसने अश्वमेघकर्ता के उपाधि भी धारण किया था। ये भी क्वेश्चन बनाएंगे कैसे देख लीजिए। ये बोलेगा कि अश्वमेघकर्ता के उपाधि कौन शासक जो है वो धारण किए थे, तो आंसर में आएगा समुद्रगुप्त ये उपाधि को धारण किया था। समझ में आ गया ना। उसके बाद इसने दोस्तों अगला शासक, इसके अगला शासक रामगुप्त शासक आया। भैया ये किसी भी, ये किसी भी हिस्ट्री वाला बुक में नहीं मिलता है, मैंने खोजा नहीं मिलता यार, जानते हो क्यों नहीं? क्योंकि इसमें ऐसा कांड हुआ ना कि इसको छापने लायक कोई कभी रह नहीं गया होगा। देखिए क्या कांड हुआ था, थोड़ा सा कांड के बारे में समझ लीजिए। अश्व जो समुद्रगुप्त था इसका अगला जो शासक, इसके अगला जो उत्तराधिकारी बना, इसके दो बेटे थे, कौन कौन थे? एक था दोस्तों रामगुप्त शासक था और दूसरा था चंद्रगुप्त द्वितीय। दूसरा था चंद्रगुप्त द्वितीय और पहला था रामगुप्त शासक। अब भैया रामगुप्त था, ठीक है, बड़े भाई था, इसका शादी हो गया, ठीक है भैया शादी हो गया, इसकी पत्नी भी आई, पत्नी का नाम था देवी था, और पत्नी का नाम देवी था, पत्नी वैसी थी थोड़ा हाई फाई वाली थी पत्नी, समझ रहे बात को ना, वही थी। और इसने देख रहे हो आगे क्या करनामा कि बहुत देवी तो इसका नाम कितना सौंदर्य रखा गया, लेकिन इसके कारनामे इतने गलत थे, इतने बेकार थे कि अब क्या बताया जाए इसको, इसीलिए किसी भी इतिहास वाले बुक में नहीं दिया गया यार।
जानते हैं कहाँ से मिला? बहुत ही खोजते हुए खोजते कर रहे थे। देखिएगा अभी हम लोग बात कर रहे थे कि जो रामगुप्त शासक था इसका शादी हुआ और इसके पत्नी का नाम था देवी। जब इसके पत्नी का नाम देवी था भैया, इसके जो रामगुप्त था इसके छोटे भाई चंद्रगुप्त द्वितीय था और इसकी पत्नी देवी, देवी तो कहने में शर्म आ रहा है, इनका देवी कहना नहीं चाहिए था इनको। अब देवी इसके भाई चंद्रगुप्त द्वितीय से मिलकर के ऐसा एक षड्यंत्र को रचा, ऐसे एक षड्यंत्र को रचा या फिर क्या किया, इसके क्या मन में आया कि अपने पति रामगुप्त के हत्या करवा दिया। किससे? चंद्रगुप्त द्वितीय से। जब इससे हत्या करवा दिया तो चंद्रगुप्त से ये क्या कर लिया, शादी कर लिया भैया। क्या कर ली? इसीलिए तो कि करवाई थी ना जी, इससे शादी कर ली। जब शादी कर ली तो अब अगला शासक कौन बनेगा? तो चंद्रगुप्त द्वितीय बनेगा, क्योंकि भैया अपने पति को तो मरवा दिया, रामगुप्त जो था उसको मरवा दिया, तो अगला शासक जो बना दोस्तों वो अगला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय बना। और जब चंद्रगुप्त द्वितीय अगला शासक हुआ, यहाँ पर मैंने सारे बात को लिख दिया, अगला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ, अगला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ। अब देखिए जब अगला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ तो इसने क्या क्या कांड किया समझिएगा। अब अगला, अगला शासक चंद्रगुप्त द्वितीय हुआ, इसने शकों पर आक्रमण किया और शकों को पराजित करके, शकों को पराजित करके इसने क्या किया कि विक्रमादित्य की उपाधि धारण कर ली। किसकी उपाधि? विक्रमादित्य की, अ, चंद्रगुप्त द्वितीय ने उपाधि धारण कर ली। और जब इस उप-, उपाधि को धारण कर रहा था तो इससे बहुत ही बलशाली माना गया, क्योंकि उप-, अ, जो विक्रमादित्य की दोस्तों जो पोस्टिंग होती है, जो उपाधि होती है, बहुत ही महान लोगों को मिलती है, बहुत ही वीर लोगों को मिलती है। और ये जो उपाधि थी दोस्तों, अभी तक तेरह शासकों ने दोस्तों क्या किया उपाधि को, इसने उपाधि को धारण किया। कितने लोग? चौदह लोग। कितने, अ, तो चौदह लोग अभी तक इस उपाधि को धारण किए इसने दोस्तों। ठीक है, जब इसने उपाधि को धारण किया, इसके खुशी में, शकों को पराजित करने की खुशी में इसने एक सिक्के को चलवाया। इसने भी क्या किया दोस्तों, एक सिक्के को चलवाया। देखिएगा यहाँ पर शकों का अंत हुआ चंद्रगुप्त द्वितीय में दोस्तों, शकों का अंत हुआ, विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। उसके बाद चांदी का सिक्का, चांदी का सिक्का बनवाया दोस्तों। चंद्रगुप्त जो द्वितीय था, इसे, इसे दोस्तों, अ, इस, इसने क्या किया कि इसने चांदी का सिक्का बनवाया। चांदी का सिक्का बनवाया दोस्तों। ये न्याय के बहुत ही महान मतलब व्यक्ति था, ये न्याय के, अ, पथ पर चलता था, इसलिए इसने न्याय के जो, अ, बैठने वाला जो उसके क्या बोलते हैं, अ, जो क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते हैं, अ, सिंहासन, और इसने सिंहासन भी पत्थर का बनवा दिया। न्याय का सिंहासन दोस्तों इसने पत्थर का बना दिया। बताओ, गद्दी उद्दी थोड़ा लगा था, बैठने मजा आता है, लेकिन इसने नहीं नहीं नहीं, जो न्याय के लोग हैं वो पत्थर के गद्दी पर बैठे।
किसके सिंहासन बैठेंगे? पत्थर के सिंहासन बने बैठेंगे। और इसके दरबार में 9 रत्न रहते थे और 9 रत्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। 9 रत्न जो रहते थे बहुत ही महान लोगों को ये कहा जाता है, ठीक है ना। बहुत महान लोग इसके दरबार में रहते थे, जिसमें से कालिदास हो गए, ठीक है, कालिदास हो गए दोस्तों। उसके बाद बात करें आप सभी को, कालिदास थे, अमरदास थे, वाराहिम थे और धनविंद थे जो प्रसिद्ध थे, ठीक है। और दर, जो चंद्रगुप्त द्वितीय था, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट बता रहा हूँ कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय था इसके शासनकाल में एक चीनी शासक, एक चीनी बौद्ध विद्वान, एक चीनी चीनी बौद्ध विद्वान दोस्तों फरयान आया था, फहयान आया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है किसी एग्जाम में कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय था इसके शासनकाल में कौन चीनी यात्री, कौन चीनी आया था, तो बौद्ध विद्वान फाह्यान आया था, ठीक है। अब तो चंद्रगुप्त द्वितीय का भी दोस्तों क्या हो गया, इसका शासनकाल अंत हो गया। तो इसके अगले उत्तराधिकारी कौन बना? इसका अगला उत्तराधिकारी बना दोस्तों गुप्त बना। कौन बना? कुमार गुप्त। कौन बना दोस्तों? यहाँ पर मैंने लिख दिया हूँ कि कुमार गुप्त बना। यहाँ पर है कुमार गुप्त, इसके अगले शासक बना, ठीक है। अगर आप सभी को पीडीएफ चाहिए दोस्तों तो आप सभी खान सर के अगर पीडीएफ चाहते हैं तो आप सभी हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट कर दीजिएगा, मैं वहाँ पर सारे को प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी उनका पीडीएफ है, मैं नोट से हम उसी से वीडियो बनाते हैं, ठीक है ना। तो आप सभी कहिएगा तो मैं आप सभी पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। कमेंट एक बार जरूर कीजिएगा कि किसको चाहिए, या तो आप सभी कहानी की तरह मैं समझा ही रहा हूँ नोट्स बनाने के लिए, ठीक है ना दोस्तों, ठीक। तो अगला शासक कुमार गुप्त बना, इसने नालंदा विश्वविद्यालय बनवाया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया, तो वो कुमार गुप्त ने करवाया था। किसने दोस्तों? कुमार गुप्त ने करवाया था, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही व्यवस्था मतलब कि शिक्षा की दयनीय थी, तो इसने विश्वविद्यालय को बनवाया और वो पहला विश्वविद्यालय था। उसके बाद तक्षशिला सबसे बड़ा विश्वविद्यालय है जिसका निर्माण राजा तक्ष ने किया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय, और ये विश्वविद्यालय एक पहला विश्व का विश्वविद्यालय था जिसने हॉस्टल को प्रोवाइड करता था, हॉस्टल भी देता था लड़कों को रहने के लिए, पढ़ने के लिए। ये पहला विश्वविद्यालय था। समझ रहे हो ना बात को, समझ गए होंगे, ठीक है। उसके बाद जो अगला शासक आता है दोस्तों स्कंद गुप्त आता है। अगला शासक स्कंद गुप्त आता है। इसने स्कंद गुप्त ने क्या किया कि चंद्रगुप्त के जो सरकारी रुपयों से जिसने वो एक महाराष्ट्र में दोस्तों एक सौराष्ट्र सौराष्ट्र एक क्या कहते सुदर्शन झील को बनवाया था। तो इसने दोस्तों अगला शासक जो था वो स्कंद गुप्त ने आकर के उस झील को पुनर्निर्माण करवाया। उसके बाद जो गुप्त शासक था ये बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में टूट गया, क्योंकि अब बहुत ही कमज़ोर शासक आने लगे, थोड़ा जानते हैं नौजोक नौजोक आने लगे, थोड़ा शासक कम हो गया, शासक टूटने लगा, बहुत ही कमज़ोर हो गए, तो सारे चीज़ बिखर गए। उसके बाद यहाँ पर मैं बता दूँ थोड़ा सा गुप्त साम्राज्य के महत्व के बारे में कि इसका महत्व क्या था। तो इस समय इस समय जो था यहाँ पर माने कि बाल विवाह और और छुआछूत की चर्चा थी इसमें कि छुआछूत भी चल रहा था उस समय, और यहाँ पर बाल विवाह भी चर्चा था कि बाल विवाह भी हो जा हो रहा था इस समय, ठीक है ना। अजंता की गुफाओं का निर्माण गुप्त काल में हुआ। गुप्त अजंता के गुफाओं के अगर निर्माण की बात करें तो वह गुप्त काल में ही हुआ था अजंता गुफाओं का निर्माण। उसके बाद मैं बता दूं कि दोस्तों यहाँ पर आ, उसके बाद मैंने एक बात को बताना भूल गया दोस्तों कि जो जब समुद्रगुप्त दोस्तों जब शासक बना था तो श्रीलंका, यहाँ पर दोस्तों सॉरी मैंने थोड़ा सा लेट कर दिया इसको बताने में, ये है दोस्तों श्रीलंका, श्रीलंका जब श्रीलंका के राजा जो था वो जब समुद्रगुप्त अपने सिंहासन पर बैठा था तो श्रीलंका के राजा ने वहाँ पर विदा किया, कहाँ पर, वहाँ पर किसके पास, तो आ, समुद्रगुप्त के पास विदा किया कि जाइए और हमारा एक प्रस्ताव लेकर जाइए। और इसलिए प्रस्ताव था कि बोध गया में दोस्तों, बोध गया में, बिहार के बोध गया में, बोध गया में बौद्ध भगवान का एक मंदिर बनवाना था। इसीलिए एक उसके सैनिक जो था, वो दरबारी जो था, एक प्रस्ताव लेकर गया था किसके पास, समुद्रगुप्त के पास। तो समुद्रगुप्त भैया बोल दिया कि ठीक है कोई बात नहीं, बनाओ, कोई बात नहीं, हमको उससे कोई एतराज़ नहीं। उसने अपनी स्वीकार कर ली उस बात को और मंदिर बनना स्टार्ट भी हो गया। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और मज़ा आया तो दोस्तों ज़्यादा मज़ा आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप सभी के सपोर्ट से ही हमारा प्यार बना रहता है दोस्तों, और हमको मोटिवेशन मिलता है कि हम वीडियो और बनाए आप सभी के लिए और, और मेहनत किया जाए। ठीक है दोस्तों, लगातार वीडियो में कुछ ना कुछ परिवर्तन हम दे रहे हैं आप सभी को, तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा भाई। ठीक है, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट शासक के साथ मिलेंगे।